तो एपिसोड की स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि एक वाइवरेन हिराकू के विलेज के उपर आकर काफी गुसे में चिलाने लगता है जिसे देखकर सभी लोग परिसान हो जाते हैं वहीं हिराकू सोच रहा होता है अब मुझे क्या करना चाहिए क्या मुझे इस पर आटेक करके इसे यहां से भगाने की कोशिस करना चाहिए या फिर मैं इसे इग्नोर कर दू क्या पता थोड़ी दियर के बाद यह अपने आप ही यहां से चले जाए तब ही वह वाइवरं विलेज पर अटैक करने के लिए तैयार हो जाता है जो देखते ही टिया और लूसी अपनी पावर को मर्ज करते हुए वहां पर एक सील बनाती है पर वाइवरं के अटैक से वह सील टूड जाता है और उनके field में लगे हुए फसलो में उस attack की वजह से आग लग जाता है जो देखते ही सभी elf काफी तेजी से उस आग को बुझाने में लग जाते हैं वहें यह सब देखकर हीराकू काफी जादा परेसान हो जाता है और सोचने लगता है कि अब मुझे क्या करना चाहिए मैंने अगर अभी कुछ नहीं किया तो यह पूरा village destroy हो जाएगा तो मुझे इस जगह पर जल्द ही कुछ ना कुछ करना होगा तब हीराकू का हाथ glow करने लगता है और अब वह देखता है तो उसके हाथ में एक glowing spear होता है अब उस spear को देखकर हीराकू को कुछ भी समझ में नहीं आता है पर वह बिना कुछ सोचे समझे उस spear से वाइवरेन पर attack कर देता है जो देखते ही वाइवरेन अपने shield की मदद से उस attack को block करने की कोशिस करता है पर वह spear वाइवरेन के तीनो shield को तोड़ता हुआ उसके एक punk को destroy कर देता है और अब वह वापस से हीराकू के हाथ में आ जाता है तभी हीराकू दुबारा से उसका use करते हुए उस वाइवरेन का सीना चीर देता है जो देखकर सभी लोगों के होश उड़ जाते हैं अब वह सभी लोग वाइवरेन की dead body के पास जाते हैं अब हीराकू उस वाइवरेन की dead body को देखता हुआ बोलता है तो क्या इस जगह पर इसके जैसे और भी creatures रहते हैं लूसी उसे बताती है कि वाइवरेन एक rare creature है और इसकी जन संक्या यहाँ पर बहुत ही जादा कम है हीराकू बो पाना किसी के भी परस की बात नहीं तो यह इस जगह पर खुदबखुद आया होगा अब यह सुनकर हीराकू बोलता है तो इसका मतलम हमारा village खत्रे में नहीं है तो मैं यहाँ पर एक और सवाल पूछना चाहता हूं क्या हम इसे खा सकते हैं और अब हमें दिखाया जाता है कि हीराकू अपने किचन में वाइवरन के मीट से कई सारे डिसिस बनाता है और अब सभी लोग एक साथ बैठ कर उस वाइवरन के मीट को खाते हैं वहीं वह उन सभी लोगों को काफी ज़्यादा पसंद आता है तभी लूसी टीया से बोलती है तुम्हें क्या लगता है हीरा तो इस जगह पर सोच रहे थे वह बात गलत थी हमें लग रहा था कि हीराकू लखी है जिस वजह से उसे यहां पर इंफर्नो वॉल्फ और डीमन स्पाइडर बिना कुछ किये ही मिल गए पर अब हमें पता चल रहा है कि हीराकू बहुत ही ज्यादा पावरफुल है इसलिए इंफर्नो वॉल्फ और डीमन स्पाइडर उसे ओवे करते हैं अब हमें डैमोनिक किंडम दिखाया जाता है जहां पर बैठ कर तीन लोग आपस में बात कर रहे होते हैं तब ही एक पर्षन बोलता है कि उनका वाइवरन उनके कैद से भाग गया और वह भाग कर फॉरेस्ट डैथ में गया था जहां पर एक पर्षन ने उसे अपने दो ही अटैक में मार दिया जो सुनकर बागी के दो पर्षन काफी जादा हैरान होते हैं और बोलते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है उस वाइवरन को हमारी पूरी आर्मी मिलकर भी कंट्रोल नहीं कर पाई थी और हमने को ही अटैक में वाइवरन को मार दिया पहला पर्षन बोलता है हम डीमन आर्मी के जर्णल है तो हम सभी मिलकर उस पर्षन का सामना कर सकते हैं तब एक पर्षन बोलता है इस बारे में भूल जाओ मैं उस पर्षन से कभी फाइट नहीं करूँगा मैं अभी रिजाइन करने जा रहा हूं दूसरी और ड्रेगन टाउन के लोगों को भी इस बारे में पता चलता है और अब वहां मौजूद ड्रेगन अपने साथी से पूछता है तुम्हें क्या लगता है वह अटैक जो वाइवरन के ऊपर किया गया था अगर वह मुझे लगता तो मेरा क्या होता वह दिखाया जाता है कि अगले दिन हिराकू अपने अंगूर के बगीचे में खड़ा अंगूरों को देख रहा होता है और अब वह सभी लोगों से बोलता है कि चलो हम सभी इस जगह पर मिलकर वाइन बनाते हैं अब वह सभी लोग अंगूरों को एक जगह पर इखटा कर लेत जिसके बाद वह उससे वाइन बनाएंगे अब कुछ लोग उन अंगूरों के उपर चलने के लिए आते हैं तभी हिराकू उनसे बोलता है कि उन्हें गोल गोल एक लाइन में घूमना है और उन्हें ध्यान से चलना है क्योंकि अगर उन्हें ध्यान नहीं दिया तो वह नीचे गिर सकते हैं जिसके बाद वह सभी लोग अंगूरों पर चलना स्टार्ट करते हैं पर तभी टिया का पैर फिसल जाता है और वह लिया के उपर गिर जाती है अब वह दोनों खड़े होते हैं और बोलते हैं कि वह इस जगह पर रिदम मैच नहीं कर पा रहे हैं तो यह काम करने के लिए उन सभी को एक साथ रिदम मैच करना होगा तभी एक elf बोलती है क्यों ना रिदम मैच करने के लिए वह लोग वह गाना गाए जो वह अपने पुराने elf village में गाया करते थे जिसके बाद सभी elf वहाँ पर वह गाना start करती है वही उस गाने के रिदम को फॉलो करते हुए बाकी के सभी लोग उन अंगूरों पर चल कर रस निकालते हैं और अब यह करने में सभी लोगों को काफी जाता मजा रहा होता है और अब वह सभी लोग ही राकू को भी अपने साथ पकर कर उस जगह पर ले आते हैं और एक साथ रिदम पर डांस करते हुए उन अंगूरों को मसलने लगते हैं वही यह करने में उन्हें बहुत ही मजा रहा होता है और अब थोरी ही देर में उनका यह काम पूरा हो जाता है दूसरी और गौड हीराकु को यह सब करता हुआ देखकर बोल रहे होते हैं देखो मैंने कहा थाना की हीराकु उस जगह पर खुस है वहीं गौड के सामने एक गौडेस खड़ी होती है और उस पर चिलाते हुए बोल रहे होती है कि आखिर तुम बार बार एक ही गलती कैसे दो पहले तो तुमने एक innocent human soul को punish किया और जब तुमने दुबारा उसे एक अच्छी life देने की कोशिस की तब तुमने उसे forest of death में भेज़ दिया जो जगह काफी जाता खतरनाक है और तो और तुमने उसे holy grim spear भी दे दिया जो spear बहुत ही जाता खतरनाक है गौड बोलते हैं को वह देने से पहले मैंने तुमसे भी इस बारे में पूछा था तभी goddess गुस्सा होते हुए बोलती है पर तुमने मुझे यह बात नहीं बताई थी कि तुम वह spear एक इनसान को दे रहे हो वह spear इतना खतरनाक है कि उसके एक ही attack से किसी भी creature को मारा जा सकता है और तो और goddess वह की होती है जो देखकर goddess को और भी जादा गुस्सा आ रहा होता है अब हमें कुछ दिनों बाद का सीन दिखाया जाता है जाबुटोन अपनी जगह पर बैठा कपड़े बना रहा होता है तब ही वह दुबारा से उस alarm को बजाता है जिसकी आवाद सुनते ही हिराकु अपने spear क के साथ भागता हुआ फारेस्ट की ओर जाता है और अब वह वहाँ पर देखता है कि कुरो और जाबुटोन ने एक लड़की को वहाँ पर पकड़ कर रख रखा है और यह लड़की लूसी की छोटी बहन फ्लोरा होती है अब ही राकु उसे अपने विलेज में लेकर आता है अब फ्लोरा बोलती है कि जब उसे पता चला की एक इवल एंजल से भागते हुए लूसी इस जंगल में आकर छिपी है तो वह भी लूसी को ढूंडते हुए इस जगह पर आ गई तभी पीछे से टीया बोलती है कहीं तुम मेरे बारे में तो नहीं बोल रही हो और अब फ्ल फ्लोरा सोचने लगती है उसे यकीन नहीं हो रहा कि लूसी ने इस जगह पर साधी कर ली और हिराकू उसका हस्बेंड है और तभी वह वहाँ पर इंफर्नो वुल्फ को देखकर काफी जादा डर जाती है अब लूसी उसे बताती है कि हिराकू इस जगह का मास्टर है और य हिराकू से अपने बैड बिहेव के लिए माफी मांगने लगती है अब हिराकू कुरो को देखता हुआ बोलता है तो कुरो तुम कोई डॉग नहीं बलकि एक वुल्फ हो कुरो हामें जवाब देता है हिराकू बोलता है तो आखिर इस इंफर्नो का क्या मतलम है उसी वक्त को फ्लोरा को काफी साडा खाना बना canald कर खिलाता आए वहीं हो और बाकी के वुल्फ की ओर से आफि माफी मांगता है अब इन नई चीजों को खाकर रोरा काफी जाता खुश सोती और अब हिराकु को पदा चलता है कि फ्लोरा भी लूसी की ही तरह एक रिशर्चर है और अब फ्लोरा भी वहाँ पर अपने नोटबुक में उन सभी चीजों के बारे में लिखने लगती है अब कुछ दिन वहाँ पर रहने के बाद फ्लोरा वहाँ से वापस अपने घर की ओर चली जाती है और एक महिने के बाद फ्लोरा वापस से उस विलेज में आती है वही वह इस बार अपने साथ कई सारे मेड्स को लेकर आई हुई होती है तब ही हैड मेड आगे बढ़ते हुए हिराकू को अपना इंडर्डक्शन देते हुए बोलती है कि उसका नाम आनी है वही वह अपने साथ कुछ जानवर भी लेकर आई हुई होती है जिनने देखकर हिराकू उससे पूछता है तो आखिर यह कौन से जानवर है देखने में तो मुझे यह गाए जैसे लग रहे है फ्लोरा बोलती है तुमने बिल्कुल सही कहा यह गाए ही है वहे पर दूर खरी टिया यह सब कुछ देख रही होती है और अब वह सोचने लगती है कि इस जगह पर बहुत ज़्यादा वैंपायर्स है एल्फ की भी मात्रा बहुत ही ज़्यादा है वुल्फ के पास भी एक अपनी बड़ी फैमली है और स्पाइडर्स के पास भी अपनी एक फैमली है पर वह यहाँ पर अकेली है जिस बारे में सोचकर वह परेसान हो जाती है और अब वह Hirakoo के पास जाकर उससे विलेज से थोरे दिनों के लिए बाहर जाने की परमिשन मांगती है और अब T.A. विलेज से बाहर चली जाती है अब कुछ दिनों के बाद T.A. वापस लोटती है वहीं वह इस बार अपने साथ अपने कुछ अंडर लिंक्स को लेकर आए हुई होती है जिसमें तीन फैरीज और कई सारे लिजार्ड मैंज होते हैν वहीं वह अपने साथ एक चिकन भी लेकर आए हुई होती है जिसे देखकर हीराकू काफी ज़्यादा खुश होता है अब उस जगह पर मेड्स के आ जाने की वज़ह से घर की साफसफाई का काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो चुका होता है पर उन मेड्स को खाना बनाने की ज़्यादा नॉलेज नहीं होती है इसलिए हिराकू उन सभी को वहाँ पर खाना बनाना सिखाता है वहीं टिया के तीन अंडरलिंग एंजल्स होते हैं ग्रैंड मारिया, क्लूड और क्रो ने जिनने टिया विलेज के पैट्रोलिंग के काम पर लगा देती है और अब उन तीनों के विलेज में होने की वजह से विलेज की सिक्योर्टी काफी जादा बढ़ चुकी होती है वहीं हिराकू वहाँ मौझूद सभी लिजार्ड मैन को विलेज के लेवर्स का काम देता है क्यूंकि lizard men काफी जदा powerful होते हैं और levers का काम वह काफी आसानी से कर लेते हैं वहीं सभी lizard men एक जैसे दिखते हैं इसी लिए hiraku उन सभी lizard man के leader daga को उसके right hand पर एक scarf बाढने के लिए बोलता है जिससे वह उसे पहचान सके और अब वहाँ खड़ा हिराकु सोच रहा होता है कि मेरे इस विलेज की population सच में काफी तेजी से बढ़ रही है तब ही उसके पास भागते हुए लिया आती है और उससे बोलती है कि उसे जंगल में उसके विलेज की कई और सारी एल्फ मिली है अब हीराकु उन सभी लोगों को देखता है वह सभी लड़किया होती है जो देखकर हीराकु लिया से पूछता है आखिर इस जगह पर सभी लड़किया ही क्यों है एल्फ रेज के सभी आदमी कहा गए लिया उसे बताती है कि 200 साल पहले हुए वार में एल्फ रेज के सभी इस जगह पर रहने के लिए इतने सारे लोग आ जाएंगे तो फिर यहाँ पर हमें हमारे विलेज को एक अच्छा सा नाम देना चाहिए लूशी बोलती है तुम ही ने इस विलेज को बनाया है तो फिर क्यों न तुम इस विलेज को अपना ही नाम दो हीराकू बोलता है इस village को हीराकू village बुलाना कुछ अच्छा नहीं लगेगा तो मैं चाहता हूं कि हम सभी लोग मिलकर इस जगह पर village के लिए एक अच्छा नाम ढूंडे आन बोलती है तो फिर क्यों न हम इस village का नाम इस forest के नाम पर ही रख दे हीराकू बोलता है यह एक अच्छा आइडिया है तो आखिर इस forest का क्या नाम है आन उसे बताती है कि forest of death जो सुनकर हीराकू सोचने लगता है उसके village का नाम village of death कैसा लगेगा सबी साबुटोन हाथ उठाता है और वह दर्वाजे की ओर इसाड़ा करता है अब हीराकू दर्वाजे के पास जाकर दर्वाजा खोलता है तो उसे वह giant tree दिखाई देता है जिसे देखकर वह बहुत ही जादा खोलता है और बोलता है कि मैंने इस village की शुरुवात इस giant tree के पास करी थी तो फिर क्यों न हम इस village का नाम the great tree village रखे जो सुनकर सभी लोगों को अच्छा लगता है और अब सभी लोग वहाँ पर अपने village के नामकरन की खुशी में party करते हैं वही सभी लोग काफी जादा खुश होते हैं और हीराकू द्वारा बनाए गये wine को पीकर celebrate करते हैं और अब सभी लोग एक साथ मिलकर हीराकू को village का mayor बना देते हैं क्योंकि वही इस village का founder है और अब सभी लोग वहाँ पर एक साथ मिलकर wine पीते हुए celebrate करते हैं और यहीं पर यह है episode खतम हो जादा